वाहिगुरुजी का खाल्सा वाहिगुरुजी की फते माया दे वड़े जान्टा विच काम तो बाद क्रोधा नंबर है क्रोध एक बहुती खतरनाक विकार है जो इंसान दी जिन्दगी बरबाद कर देंदा है क्रोध ने कई कर गाड़े हन अते कईया नो दुख दे समुंदर विच डबो दिता है इस वीडियो विच असी क्रोध बारे अते इस दे इलाज बारे कुछ विचार पेश करांगे क्रोध की है क्रोध एक बहुत जबरदस विकार है जो इंसान दी बबेक बोते हमला करके उसनों बेबस कर देंदा है मान दी बबेक बोत जदों बेबस हो जांदी है ता इंसान ओही करदा है जो क्रोध करौध है क्रोध नू गुरू जी ने चंडाल केहा है क्योंकि क्रोध करके इनसान बहुत कुरक्त हो जान्दा है उस विचों दया, तर्स अते सहन शीलता बिलकुल खतम हो जान्दे हन क्रोध विच बंदा नीम पागल हो जान्दा है, जिस कारण उस दा कीता होया हर कम गलत ही हुन्दा है क्रोध विच आके इनसान गैरानू ता नकसान पचाउन्दा ही है, वो अपने अन्दा नकसान करन तो भी गुरेज नहीं करदा बंदा जदो क्रोध विच हुन्दा है ताउ अपने बच्चेयानू, माता पितानू अते दोस्तां तक नू मार दिन्दा है रूस दे राजे आईवन ने अपनी गर्ब बती नो नू किसे गल्लों गुसे विच आके तका दे दिता सी जिस करके उसदा गर्ब गिर गया, पाब बच्चा पेट विच ही मर गया जदो राजे दे पुत्तर ने बाप नू किहा कि उसने गल्त कम कीता है तक गुसे विच चिंडाल बने राजे ने अपने पुत्तर दे सिर्विच तल्वार मारी जिस करके उस दा पुत्तर उस दे सामने तड़ तड़ के मर गया फिर राजा बहुत दुखी होया अते तहां मार मार के रोया पर हुण की हो सकदा सी ए नहीं कि अपनी नू जा पुत्तर नू प्यार नहीं सी करदा पर उस दा गुसा उसते पारी हो गया अते उसनों चंडाल बना दिता एद्दान दियां गुसे विच आके कीते कतलान दिया खबरां अक्सर अखवारां बिच आउंदियां रहें दियां कतलान दियां जां गंबीर सरीरिक नुकसान दियां खबरां ता हरेक नाल नहीं बापर दियां पर गुसे विच आके गाला आते होर अप शब्दा नाड सके सबंदियां अते दोस्त मित्रा नू कायल करंदियां वार दातां ता हर कर विच हन अते हर एक नाड हुंदियां रेंदियां हन। अते जिमें चुटकी को खटे आई दोद्दा चाटा फुटा दिन्दी है उसे तरातनिक मातर कीता होया करोध गुर्सिक दी कमाई तबाह कर दिन्दा है हर हलात विच करोध तो बचना चाहिदा है। किसे होर दे कम ते खिजना कमजोर मन दी निशानी है जिस गुर्सिक दी अंदर ली शानती बहर ली दुनियां दी कटना जां किसे व्यक्ती दी हरकत खराब कर देवे उस दी आत्मक अवस्ता हले कच्ची समझनी चाहिदी है। जो लोग नरंतर खिजे रेंदे हन जान जिना नू गल गल ते करोध आ जानदा है उनना दे स्रीर अकसर रोगा नड गरसे जानदे हन। इस बार एक गरवाणी वीच सुंदर फर्मान है। करोध कायां को गाला है जो कंचन सोहागा टाला है। सच्चे गुर्सिक्दा सुबातां इदांदा परपकारी हुंदा है क्यो तां बुरेदा भी पला ही लोचदा है। कुर्सिक्दा गुसा नहीं आउदा जिस करके उस दे स्रीर नो क्रोध नार सबंदित रोग नहीं लग दे। जिम्हे के गुर्बाक है। फरीदा बुरेदा पला कर गुसा मानना हंडाए। देही रोग ना लगई। पल्ले सब किछ पाए। जो बंदा गुसे विच हुनदा है तो बहुत जात्थ नहीं आत質 तक्के कर जांदा है। पर मगरो ओक पष्टांदा है। जिस नहीं नहीं तक्का कीता होए। व्यूम तो भी निमृता सैथ माफी मंग लेनी गुर्सिखाँ वड़ा गम है। जिस बंदे नो क्रोधी बिमारी होवे, पाव जिस बंदे दा पता होवे, कि उस दा अंदर क्रोध चंडाल वस्दा है, उस तो दूर रहना चाहिदा है। जिस बंदे दी सुद सा विसर जान दी है, उस नो कोई होश नहीं रहन दी, उस दा ग्यान रतन सब क्रोध चंडाल चोरी कर लेंदा है, उस दी नाम बनी दी कमाई खतम हो जान दी है, वो खाली हो जान दा है। इस पावनू प्रक्टाउंदा एक गुरुबाक सुनों जी, कठिन क्रोध काट ही के पीतर, जह सुद सब विसराई, रतन ग्यान सब को हिर लेना, तांसें कच न बसाई, जे क्रोध आजावे ता की करना चाहिदा है। जदो ता क्रोध पूरी तरह सिखते हावी हो जावे, उदो ता कुछ कर सकना बहुत मुश्किल होंदा है। पर क्रोध पूरी तरह किसे ते हावी होन तो पहला अक्सर कुछ निशानी जह सायन दिखाऊदा है। जदो गुर्व सिखनों किसे गलते खेजावे, तां समझ लेना चाहिदा है के क्रोध ने हिर्दे विच प्रवेश कर लेया। उसे विड़े नाम जपना शुरू कर देना चाहिदा है जां गुर्वाणी उचारनी शुरू कर देनी चाहिदी है क्यूकि गुर्वाणी दा फुर्मान है के गुरू जी दा शब्द क्रोध नू जला देंदा है। ब्रत नेमना काल संतावै, सत्गुर्षब्द क्रोध जलावै, क्रोध योल्ट जो गुणहन, वो खास करके शांतियत तीरजहन, नाम जबके अपने अंदर शांती बनाणी चाहिदी है, शांत हेरदे वाले व्यक्ती नू क्रोध जां होर किसे विकार दा उसे तरह पता लग ज करन्दा है, जिमें चिट्टी चादरते काले तब बेदी फॉर्ण शिनाखत हो जांदी है, नाम जबके गुर्बानी दा पाठ त्यान पूर्व करके शांतियते तीरजवाले गुणानू प्रापद करन्दी लालसा करनी चाहिदी है, इस तरह एक गुण अंदर प्रवेश क काफी ठाल पैजांदी है, जे गुसा आया होवे ता उस हालत विच चुप कर जाना चाहिदा है, अते उसे विड़े कोई मसला हाल करन्दी कोशिश नहीं करनी चाहिदी, एक दो दिन पाके फिर बेशक गल कर लवे पर तत्त्त्त्त्त्त्त गल करन्दा सदा नुकसान ही स्रीरिक नुकसान कर जान्दा है, अते एत्थों तक की कतल तक भी कर दिन्दा है, कतल करके ओजेल चले जान्दा है, इस तरह क्रोध कारन कई करतबा हो जान्दे हन, गुरु जी ने क्रोध नुए एक फोर्स मन्या है, जो मायाद एक वड़ा एजन्ट है, एक जीवान ने हि तु बिखी जीवानु वस करके उनानु बांदरावांग निचोंदा है, तेरे नाड संगत करन करके जीवानु जमदूद अनेक तरीक्या नाड हुकम कर दे हन, अते सजा दिन्दे हन, केवल दीन्ना दा दुख पननवाडा, द्याल प्रभु ही जीवान दी क्रोध तो रख अनिक सासन ताडंत जम दूता है, तव संगे अद्वंग न रहे, दीन दुख पंजन द्याल प्रभ, नानक सरब जी रख्या करोत, वाहिग्रु जी का खाल साव, वाहिग्रु जी की फते